नमस्कार साथियों, मैं हूं dileep Choudhary। आप सभी का हमारे YouTube channel पर बहुत-बहुत स्वागत है, अभिनंदन है। आज हम सुदर्शन झील, जो वर्तमान में गिरनार जिला जूनागढ़ गुजरात में है, उसका अध्ययन करने जा रहे हैं। यानी सुदर्शन झील से संबंधित महत्वपूर्ण जो फैक्ट आपके प्रतियोगी परीक्षाओं में पूछे जाते हैं, आज उन सारे फैक्ट्स को मैं यहाँ पे बताने जा रहा हूँ। सुदर्शन झील वर्तमान में है कहाँ पर? तो गिरनार, ये जूनागढ़ गुजरात में पड़ता है। यहां पर इस सुदर्शन झील का निर्माण कराया गया। अगर हम इसके निर्माता की बात करें तो इसका निर्माता था चंद्रगुप्त मौर्य का राष्ट्रीय नाम था पुष्यगुप्त वैश्य। आप कहेंगे कि यह राष्ट्रीय क्या है? तो सुदर्शन झील के निर्माताओं की जो जानकारी मिलती है वो जानकारी हमें मिलती है गिरनार अभिलेख से। गिरनार या जूनागढ़ अभिलेख से इसकी जानकारी मिलती है। ये गिरनार या जूनागढ़ जो अभिलेख है ये रुद्रदामन ने लिखवाया था। रुद्रदामन जो शक वंश का शासक था, इसने इसका निर्माण जो है, इसका अभिलेख का जो निर्माण था वो कराया था, यानी इस अभिलेख को लिखवाया था। तो चंद्रगुप्त मौर्य के राष्ट्रीय शब्द का उल्लेख इसमें मिला है और इस अभिलेख में जो राष्ट्रीय कहा गया है वो राष्ट्रीय यहां पर कहा है राज्यपाल को। किसको कहा है? राज्यपाल को राष्ट्रीय कहा है। तो चंद्रगुप्त मौर्य का जो राज्यपाल था वो था पुष्यगुप्त वैश्य, जिसने इसका निर्माण कराया था। कुछ समय बाद ही यह क्षतिग्रस्त हो गई और इस पर एक बांध का, मजबूत बांध का निर्माण जो कराया, यानी इसकी जो मरम्मत कराई या इसका जीर्णोद्धार जो कराया, वो कराया आपके अशोक का एक गवर्नर था तुषाप। तुषाप जो यवन था, इंडो ग्रीक था, और किसका गवर्नर था? अशोक का राष्ट्रीय था। राष्ट्रीय यानी कि गवर्नर कह सकता हूं या इसको मैं राज्यपाल कह सकता हूं, राज्यपाल। इसने इसका क्या कराया था? इसने इसका पुनर्निर्माण कराया था या मरम्मत इसकी कराई थी। फिर इसको बाद में रुद्रदामन का एक गवर्नर था सुविशाख। सुविशाख, ये सुविशाख जो था ये रुद्रदामन का गवर्नर था, रुद्रदामन का गवर्नर, इसने इसका पुनर्निर्माण कराया। रुद्रदामन ने जब ये अभिलेख लगवाया तो इसमें यहां तक की जानकारी मिलती है कि सर्वप्रथम इसे अशोक के, सॉरी, चंद्रगुप्त मौर्य के गवर्नर पुष्यगुप्त वैश्य ने बनवाया। बाद में इसका पुनर्निर्माण तुषाप, जो एक यवन था और अशोक का गवर्नर था, उसने इसका निर्माण, पुनर्निर्माण कराया। बाद में इसकी मरम्मत जो है वो सुविशाख ने कराई, जो रुद्रदामन का गवर्नर था। और सबसे अंत में जो इसकी मरम्मत कराई वो कराई चक्रपालित ने।
ये जो चक्रपालित है साथियों, ये पर्णदत्त का बेटा था, पर्णदत्त का पुत्र। अब आप कहेंगे पर्णदत्त कौन था? तो ये पर्णदत्त जो था ये आपके स्कंदगुप्त का, स्कंदगुप्त का गवर्नर था, स्कंदगुप्त का गवर्नर। अब आप कहेंगे स्कंदगुप्त कौन था? इसे भारत का युधिष्ठिर कहा जाता है, भारत का युधिष्ठिर यानी युद्ध में स्थिर रहने वाला। दूसरा युधिष्ठिर या भारत का युधिष्ठिर स्कंदगुप्त को कहा जाता है। और ये पहला व्यक्ति था जिसने हूणों को पराजित करके खदेड़ दिया था भारत से। <clears throat> तो यहां पे सुदर्शन झील का एक बार दोबारा से हम रिव्यू करें। गिरनार जूनागढ़ गुजरात में है। निर्माता चंद्रगुप्त मौर्य था, चंद्रगुप्त मौर्य सॉरी चंद्रगुप्त मौर्य का राज्यपाल था और उस राज्यपाल का नाम था पुष्यगुप्त वैश्य। अगर ऑप्शन में ये ना मिले तो आप चंद्रगुप्त मौर्य चुन लेंगे। मरम्मत या जीर्णोद्धार का जो कार्य किया वो तुषाप यानी एक यवन ने किया, जो अशोक का राष्ट्रीय था या राज्यपाल था या गवर्नर था। बाद में इसकी मरम्मत सुविशाख ने कराई, जो रुद्रदामन के समय गवर्नर था, और ये पल्लव था, पल्लव वंश का, ध्यान रखें ये पल्लव वंश का व्यक्ति था सुविशाख। उसके बाद तीसरी बार जो इसका पुनर्निर्माण कराया वो चक्रपालित ने कराया। चक्रपालित पर्णदत्त का बेटा था और पर्णदत्त स्कंदगुप्त का उस समय ये सौराष्ट्र का गवर्नर था। ये जो प्रदेश पड़ता था इसे भारतीय इतिहास में सौराष्ट्र कहा जाता है, सौराष्ट्र। तो ये सौराष्ट्र यानी गुजरात का जो इलाका है इसे सौराष्ट्र कहा जाता था, जो वर्तमान में जूनागढ़ में और गिरनार है। और यहाँ पे इसकी जानकारी जो सबसे ज्यादा मिलती है वो गिरनार या जूनागढ़ अभिलेख से मिलती है, जो रुद्रदामन ने लगवाया था। तो ये एक बहुत ही महत्वपूर्ण झील थी और इस झील से सिंचाई का जो काम था वो प्रॉपर रूप से हुआ करता था। तो साथियों आज का ये शॉर्ट लेक्चर मैं आपके लिए लेकर आया था, जिसमें मैंने सुदर्शन झील की जानकारी आपको दी है। इसी के साथ अगर कोई आपको कमी इसमें लग रही है तो आप हमें कमेंट के माध्यम से बताएं और अच्छा लगे तो इसे शेयर करें। बहुत बहुत धन्यवाद साथियों। जय हिंद, जय भारत।